वाले हैं कि कौन सा पार्ट कैसे काम करता है। तो सबसे पहली बात इसे कहा जाता है कंपाउंड microscope. और इसमें जो फ़र्स्ट पार्ट आता है वो आता है इसका आई पीस यहीं से हम क्या करते हैं, फोकस करते हैं अपने ऑब्जेक्ट के ऊपर और आई पीस को रिमूव करा जा सकता है। कई बार इसके जो मिरर है इसके ऊपर डस्ट आ जाती है तो इसको साफ करा जाता है। इसके लिए इसको रिमूव करके हम इजीली इसको साफ कर सकते हैं। इसके साथ इसमें एडजेसेंट लगा हुआ है जो कि अप एंड डाउन मूवमेंट करता है with the help of screw. ये होते हैं microscope में स्क्रू। स्क्रू भी दो टाइप के हैं, एक है कोर स्क्रू और दूसरा है फाइन स्क्रू। कोर स्क्रू का काम होता है इस एडजेसेंट को ऊपर या नीचे ले जाने का। ऊपर या नीचे हम क्यों ले जाते हैं? क्योंकि जब हमने यहाँ पे अपना ऑब्जेक्ट सेट करा तो उसकी क्लियरिटी के लिए हम स्क्रू को अप एंड डाउन करते हैं। तो उसका जो काम है अप एंड डाउन का वो करता है ये कोर स्क्रू। इसके साथ यहाँ पे एक छोटा स्क्रू लगा हुआ है जिसको कहा जाता है फाइन स्क्रू। इसका काम जो है, कई बार बच्चों को लगता है ये तो वेस्ट है या फिर इसको तो हम जैसे भी घुमाएँ, लेकिन इसका काम जो होता है कि बिल्कुल बारीकी से बिल्कुल नीट कर देना ऑब्जेक्ट को, जो ये कोर स्क्रू नहीं कर पाता, अपनी आँखें देख भी नहीं पाती इतनी क्लियरिटी की, इतनी क्लियरिटी के साथ फाइन स्क्रू काम करता है। इसके बाद हम क्या करते हैं, मटेरियल को स्लाइड पे रखते हैं और स्लाइड पे रख के हम उसको रख देते हैं यहाँ पे। ये क्या है, कौन सा पार्ट है, ये है स्टेज। स्टेज के ऊपर स्लाइड को रखा जाता है। स्क्रू से हमें एडजस्टमेंट करना होता है कि कितना एडजस्ट कर पाते हैं, और जो फाइन स्क्रू है उससे हम इसमें क्लियरिटी ला देते हैं। तो हमने यहाँ पे अपनी जो स्लाइड है उसको रख दिया, प्लस यहाँ पे लगी रहती है क्लिप जो कि यहाँ टूटी हुई है। वो क्लिप क्या रहती है, स्लाइड को सेट कर देती है, फिक्स कर देती है एक पोजीशन के ऊपर। तो यहाँ क्लिप लगी रहती है और उसकी हेल्प से हम क्या कर देते हैं, स्लाइड को यहाँ फिक्स कर देते हैं स्टेज के ऊपर। इसके बाद देखोगे इसमें टेन एक्स लगा है, फोर्टी एक्स लिखा है या फोर्टी फाइव एक्स लिखा है। ये है इसके ऑब्जेक्टिव लेंस। तो हम क्या करते हैं कि सबसे पहले हम टेन एक्स के ऊपर सेट करते हैं मटेरियल को, फिर देखते हैं कि कितनी क्लियरिटी है। ऐसे ही हम 45 पे और 40 पे भी इसको एडजस्ट कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू ऑब्जेक्ट। तो इसमें ये सारे क्या है, एडजेसेंट लेंस लगे हुए हैं, टेन एक्स, फोर्टी एक्स या फोर्टी फाइव एक्स। इसके बाद यहाँ पे लगा हुआ है इसमें कॉन्वेक्स लेंस। इसका मेन काम क्या होता है, ये वाला जो लेंस है इसको बोला जाता है कॉन्वेक्स लेंस। इसका मेन काम जो होता है वो होता है कि जितनी लाइट इस microscope ने कैप्चर करी है उसका पूरा फोकस इस स्लाइड पे आ जाए। तो इसके लिए हम सेट करते हैं लाइट की तरफ। ऐसा नहीं है कि डायरेक्ट सनलाइट पे हम इसको फोकस करते हैं या उसकी तरफ इसका मुँह रखते हैं। हमेशा microscope को कहाँ फोकस करा जाता है कि लाइट डायरेक्ट ना पड़े कॉन्वेक्स लेंस के ऊपर। ये जो कॉन्वेक्स लेंस है, और हम देख लेते हैं स्लाइड में कितनी लाइटिंग आ रही है, उसके हिसाब से इस कॉन्वेक्स लेंस को सेट किया जाता है। तो जितनी लाइटिंग आएगी उतना ही अपना जो ऑब्जेक्ट होगा क्लियर दिखेगा, प्लस स्क्रू से हम अप एंड डाउन कर सकते हैं। तो ये मेन पार्ट थे एक microscope के।